Hello everyone, Accountancy pathshala आप सभी का स्वागत है। आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले जो अभी टॉपिक चल रहा है आपका, वो टॉपिक चल रहा है chapter 5 और है वो admission of a new partner, और जिसका पहला टॉपिक स्टार्ट किया था, आज हम पहुंच चुके हैं केस 9 पे। और इस वीडियो में आप केस 9, केस 10 और केस 11 जो टोटल 11 केस थे वो इस वीडियो में आपका समाप्त हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट ना करते हुए केस 9 समझते हैं। तो सबसे पहले केस 9 देखेंगे। केस 9 में क्या है case 9? When one of the existing partners wants to retain his original share on the admission of a new partner. पहले बात समझते हैं यहाँ पे one of the, when one of the existing partners, existing का मतलब आप सभी को पता है ओल्ड पार्टनर्स होता है। वांट्स टू रिटेन, वांट्स मतलब वो पार्टनर्स चाहता है जो अपना उसके पास शेयर जितना भी है वो रिटेन, रिटेन का मतलब होता है वो वहां पर उस चीज को जो है ओरिजिनल शेयर ही उसका जितना है वही शेयर इन फ्यूचर में आगे रखना चाहता है। ये कह सकते हो रिटेन मतलब वही शेयर इन फ्यूचर में भी आगे वो रखना चाहता है जो ओल्ड पार्टनर्स हैं। यहाँ पे वन, वन की जगह एक से ज़्यादा भी पार्टनर्स हो सकते हैं, मतलब टू एंड मोर पर्सन्स भी यहाँ पे हो सकते हैं। Original share on the admission of a new partner, जब कोई नया पार्टनर एडमिट करेगा ये सिचुएशन उस टाइम में यहाँ पे देखी जाएगी। तो केस का मतलब यहाँ पे समझ में आ गया हमें। अब देखते हैं इसे एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लेते हैं हम। A and B C are partners sharing profit and losses in the ratio of two is to two is to one. A B C तीन पार्टनर्स हैं जिनका profit sharing ratio two is to two is to one है। D is admitted as a new partner for one upon six share. D admit हो गया वन अपॉन सिक्स शेयर के लिए। C will retain his original share. अब सी विल रिटेन, सी अपना जो शेयर है वो फर्म में जो रखना चाहता है इन फ्यूचर में वो ओरिजिनल ही, ओरिजिनल अभी हम समझेंगे, ओरिजिनल का मतलब जो उसका पुराना है, यहाँ पे आप कैलकुलेट कर लेंगे तो वन बाई फाइव होगा। Calculate N P S R and S R. तो क्वेश्चन भी यहाँ पे जो एग्जाम्पल लिया वो भी हमें समझ में आ गया। अब आइए देखते हैं इसका सॉल्यूशन। तो सॉल्यूशन सबसे आप पहले जो हम, मैं आपको बताऊंगा इसमें वो इस बात का ध्यान रखना है, जैसे कि अब तो हम सीखते आ रहे हैं, जब हमें ये पता है जो नया पार्टनर एडमिट करेगा तो उस एडमिट जो पार्टनर हो रहा है उसके लिए पुराने पार्टनर्स कितना शेयर सेक्रीफाइस कर रहे हैं, ये गिवन है या नहीं, नहीं गिवन है इसमें क्वेश्चन में, तो पुराने की तरह इसमें भी हमें पहले लेट करना होगा। तो यहाँ पे आइए देख लेते हैं। Let the total share of, let the total share of profit of firm, let the total share of profit Let the total share of profit equals to 1। अब यहाँ पे remaining share equals to 1 minus one upon six, नहीं नहीं रिमेनिंग शेयर, अब यहाँ पे देखना है ध्यान से आपको, 1 माइनस वन अपॉन सिक्स हिस्सा तो मैंने लिया है जो डी का, और यहाँ पर सी भी रिटेन करना अपना शेयर, वो कितना वन अपॉन फाइव, तो यहाँ पे इसका एलसीएम कर लेंगे तो एलसीएम आ जाएगा 30, तो यहाँ पे आ गया 30, सिक्स फाइव जा तो वन फाइव जा फाइव, फाइव सिक्स जा वन सिक्स जा सिक्स, तो ये आपका आ गया नाइन्टी बाई थर्टी। कैसे, 30 में से माइनस कर दिया हमने 11, तो नाइन्टी बाई थर्टी आ गया। अब जो रिमेनिंग हिस्सा है, अब आप कह सकते हैं सी का ओरिजिनल फ्यूचर में रहने वाला है वो वन बाई फाइव, तो रिमेनिंग कौन कौन बचे, ए और बी। तो अब यहाँ पे हम निकाल सकते हैं A new share ninety by ninety by thirty into one by two, one by two या टू बाई फोर, कैसे, टू को कैंसिल आउट कर देंगे तो वन टू वन हो जाएगा, तो वन बाई टू ये सिंपल रहेगा हमारे लिए। नाइन्टी वन जा नाइनटीन और थर्टी टू जा सिक्सटी, ये आ गया आपका ए का न्यू शेयर। अब ऐसे निकाल लेते हैं बी का न्यू शेयर सेम रहेगा ninety by thirty into one by two, ninety by sixty. और सी का तो न्यू शेयर वही रहेगा जो उसका पुराना है, क्योंकि उसने खुद ही कमिटमेंट किया है जो मेरा शेयर वही रहेगा, वन बाई फाइव आ गया। और डी का जो न्यू शेयर है वो आप कह सकते हैं उसका वन अपॉन सिक्स हो जाएगा। तो एक साथ यहाँ पे निकाल लेता हूँ मैं N P S R of A B and C D. A का हो गया आपका ninety by sixty, ninety by sixty, one by five, one by six, सबका एलसीएम सिक्सटी आएगा, सिक्सटी वन जा सिक्सटी, नाइन्टी वन जा नाइन, सिक्सटी वन जा सिक्सटी, नाइन्टी वन जा नाइनटीन, फाइव ट्वेल्व जा वन ट्वेल्व जा ट्वेल्व, सिक्स टेन जा वन टेन जा टेन, तो आ गया nineteen is to nineteen is to twelve is to ten. ये इनका एन पी एस आर आ गया, ये आंसर हो गया, ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब स्पेस नहीं है तो थोड़ा सा यहीं पे एडजस्ट कर लेते हैं, बस आपको समझना है, ठीक है। अब बात ये करते हैं एनपीएसआर तो हमने कैलकुलेट कर लिया। अब एसआर, जब किसी भी क्वेश्चन में कोई भी पार्टनर्स कितना सेक्रीफाइस कर रहे हैं ये अगर गिवन नहीं होता है तो जो उनका ओल्ड रेशियो है वही रेशियो इनका एसआर होगा। तो आप ऐसा यहाँ पे ये कह सकते हैं ए बी और सी जो profit sharing Ratio है two is to two is to one, तो सी का तो यहाँ पे आप हटा दो क्योंकि वो तो उसका इन फ्यूचर में भी वही रहने वाला है, तो बचे कौन, ए और बी, तो इनका रेशियो हो गया two is to two, it means one is to one, तो ये इनका न्यू रेशियो है। तो फ्यूचर में जो सेक्रीफाइस रेशियो होगा वो वन इज टू वन होगा। तो डायरेक्टली आप ये भी यहाँ पे इस तरीके से कैलकुलेट करके या बिना कैलकुलेट करके यहाँ पे बता सकते हो। अगर आपको बिल्कुल कैलकुलेशन साथ करना है तो जो अभी न्यू रेशियो आया है और जो इनका ओल्ड रेशियो है उसके अकॉर्डिंग आप फॉर्मूला लगा के भी यहाँ पे कैलकुलेट कर लेंगे।
तो अब आपको केस 9 अच्छे समझ में आ गया होगा, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम होगी तो आप प्लीज पूछ लीजिएगा कमेंट बॉक्स में, मैं वहां पे बता दूंगा। अब हम देखेंगे केस 10। तो हम केस 10, अब इस केस 10 में समझेंगे सबसे पहले when one of more partner is admitted after the admission of a new partner। इस केस 10 का क्या मतलब है? When one or more partner is admitted after the admission of new partner, जब भी कोई नया पार्टनर एडमिट होगा तो उस पार्टनर के बाद भी एक और पार्टनर नया एडमिट हो सकता है। अगर मैं ये कहूँ आपको थोड़ा सा, जो अभी तक आपने वन केस नंबर 1 से लेकर केस नंबर 9 तक यदि आपने देखा होगा और नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देख लीजिए वहाँ पे, क्योंकि एनपीएसआर निकालने के लिए जितने सारे तरीके हैं और जितने टाइप्स के क्वेश्चंस हैं, मैंने केस 1 से लेकर केस 11 तक सारे केस करवाऊंगा और करवाया है, ठीक है। तो केस 1 से लेकर केस 9 तक सिर्फ एक ही पार्टनर्स एडमिट हो रहा था, लेकिन इस केस में हम देख रहे हैं जो दो पार्टनर्स एडमिट होंगे। और, और अच्छे से इसे एक्सप्लेन, अ, करके मैं समझाऊंगा एक एग्जाम्पल के साथ। तो आइए सबसे पहले समझते हैं एग्जाम्पल। एग्जाम्पल है आपका ए बी दो पार्टनर्स हैं, profit sharing ratio in the ratio of three to two, इनका जो profit sharing Ratio है थ्री टू टू है। C admitted as a new partner for one six share, thereafter D enter for 20 पैसे in the rupee, calculate NPSR. तो इस क्वेश्चन को समझते हैं। ए बी दो पार्टनर है जिनका profit sharing Ratio three to two है, सी एडमिट हो चुका है वन फोर वन सिक्स शेयर के लिए, सॉरी। उसके बाद एक पार्टनर और एंटर हो रहा है, वो है डी, और वो हो रहा है 20 पैसे इन द रुपी। अब आप सबको पता है जो 20 पैसे की बात करें तो 20 बाई हंड्रेड, इसका मतलब है वन बाई फाइव। ये पॉइंट क्लियर है। मैंने यहाँ पे केस 1 में आप लोगों को इसके बारे में बता चुका हूँ, तो आप लोग फटाफट से मैं कहूँगा पहले केस 1 से लेकर केस 8 तक की सारी वीडियो देख लीजिए, फिर उसके बाद इस वीडियो में आप केस 9, 10 और 11 देखेंगे, ठीक है। तो अब कैलकुलेट करना है एनपीएसआर, तो आइए फटाफट यहाँ पे इसका देखते हैं हम सॉल्यूशन। अब सॉल्यूशन की बात करें तो इस क्वेश्चन में भी वही बात हिडन है, जो सी जो पार्टनर एडमिट हो रहा है उसको शेयर दे कौन रहा है, ये तो गिवन है नहीं। तो बाकी जैसे आप लोगों ने सीखा है तो इसमें भी हमें क्या करना पड़ेगा, let the total share of firm equals to 1, फिर उसके बाद रिमेनिंग शेयर 1 माइनस कितने शेयर के लिए, वन बाई सिक्स के लिए, तो फाइव बाई सिक्स। तो ए न्यू शेयर, ए का ओल्ड कितना है three by five into remaining मिल कितना रहा है फाइव बाई सिक्स, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव सिक्स जा थर्टी। आपसे सिंपल, सिंपलेस्ट भी कर सकते हैं। बी New share two by five into five by six, five two जा टेन और फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव टू टेन, फाइव सिक्स जा थर्टी, ठीक है। अब सी का न्यू शेयर आप सबको पता है पहले से ही, C new share one by six के लिए। तो अब कॉमन कर लेते हैं N P S R of, N P S R का मतलब सबको पता है new profit sharing ratio of A B and C. A का fifteen by thirty, ten by thirty और one by six. Thirty LCM, fifteen जा फिफ्टी, थर्टी वन जा टेन, वन जा टेन, सिक्स फाइव जा वन फाइव जा फाइव। तो आपका आया fifteen is to ten is to five. Simple कर लीजिए, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा फाइव थ्री जा। तो आप कह सकते हैं इनका three to one N P S R आ गया, लेकिन ये एन पी एस आर है किसका? Only A B C. Clear point. अब बात ये कर लेते हैं, अब इसके बाद डी एडमिट हो रहा है, लेकिन स्पेस यहाँ पे थोड़ा सा नहीं है, जैसे कि आप सबको पता है, तो हमें तो समझना ही है। तो यहाँ पर हम इस चीज़ को सॉल्व कर सकते हैं और देख भी लेंगे। और बात ये हो सकती है, स्पेस के बारे में बताऊं थोड़ा सा, जो अभी मेरे पास यहाँ पे जो जितना जो रिसोर्स अवेलेबल था घर पे, वो सारा जो है मैंने यहाँ पे यूटिलाइज किया है। और हो सकता है आप ये भी सोचेंगे सर के पास जो बड़ा बोर्ड नहीं है, बड़ा बोर्ड है बट अभी अवेलेबल नहीं है, ठीक है, वो अवेलेबल मेरे कोचिंग सेंटर में है। तो वहाँ पे जब वीडियो रिकॉर्ड होने लगी तो फिर वहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होगी। फिलहाल हमें यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा और आप लोग इसमें मेरी सहायता करेंगे। अब आइए समझते हैं आगे। तो अब इसके बाद ए बी सी के बाद जो पार्टनर है डी एडमिट हो रहा है, तो फिर दोबारा से वही करना पड़ेगा हमें। Let the total share of firm equals to 1, remaining share 1 minus 20 पैसा मतलब वन बाई फाइव, तो हो गया आपका फोर बाई फाइव। तो अब निकालेंगे ए न्यू शेयर, ए का न्यू शेयर। अब ए का ओल्ड देखना है, तो डी के लिए जो पार्टनर डी है उसके लिए, और ए का अब जो ओल्ड हो जाएगा वो थ्री टू वन होगा, ना कि थ्री टू होगा, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। तो ए का three three two five one six, three by six into four by five, four three जा ट्वेल्व, फाइव सिक्स जा थर्टी, ए का आ गया। अब आप निकाल लेते हैं बी का new share, two by six into four by five, four two जा एट, सिक्स फाइव जा थर्टी। सी का भी न्यू शेयर निकाल लेते हैं, C new share one by six into four by five, four one जा फोर, फाइव सिक्स जा थर्टी। और डी का न्यू शेयर आप लोगों को पता ही है वो कितने के लिए एडमिट हो रहा है, वो हम कह सकते हैं वन बाई फाइव के लिए। तो अब common N P S R of A B and C comma D. A का आ गया ट्वेल्व बाय थर्टी, बी का आ गया eight by thirty, four by thirty, one by five. Common LCM as usual thirty, twelve one जा ट्वेल्व, एट वन जा एट, फोर वन जा फोर, फाइव सिक्स जा सिक्स। तो twelve is to eight is to four is to six. तो इसे हम सिंपल कर सकते हैं, टू थ्री जा, टू टू जा, टू फोर जा और टू सिक्स जा। तो आप कह सकते हैं सिक्स फोर टू थ्री, ये इसका एन पी एस आर आ गया। अब आया ए बी सी डी का, क्योंकि चार रेशियो आपको दिखाई दे रहे होंगे। आई होप आपको अच्छे से ये वाला केस समझ में आ गया होगा। अदरवाइज कोई प्रॉब्लम होगी तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, मैं वहां पर आप सबको बता दूंगा। और अब हम मिलेंगे इसके केस लास्ट जो केस है वो केस इलेवेंथ में। ओके, और अभी तक यदि आपने और आपके फ्रेंड्स ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि और भी जो क्लासेस की वीडियो है वो भी आपके पास तक पहुंचते रहेंगे। तो देखते हैं हम केस अब इलेवेंथ। आइए टाइम वेस्ट ना करते हुए समझते हैं लास्ट केस जो जल्दी से खत्म करने वाले हैं वो है केस इलेवन, और इस टॉपिक का सबसे लास्ट केस कह सकते हैं, लास्ट एग्जाम्पल कह सकते हैं। ठीक है, वो टॉपिक था आपका एनपीएसआर। तो आइए समझते हैं फटाफट से केस इलेवन। तो जैसे ये लास्ट केस है और थोड़ा सा ऐसे अलग भी है, तो पहले समझते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे कंजेस्टेड है और सॉल्यूशन भी आप देख पा रहे होंगे मैंने पहले ही कर दिया है ताकि ज़्यादा टाइम ना लेते हुए मैं आपको यहाँ पे जल्दी से समझा पाऊँ। तो आइए फटाफट समझते हैं केस इलेवन को। When the profit share of new partner is to adjusted, is to be adjusted in proportion among the old partners. अब अभी आप ये कह सकते हैं इस केस इलेवन का मतलब क्या है, when the profit share of new partner, जो नया वाला पार्टनर है उसका जो profit share है वो एडजस्ट करने जा रहे हैं हम in proportion of among the old partners. मतलब जो ओल्ड पार्टनर्स हैं उसके प्रोपोर्शन में, आप कह सकते हैं प्रोपोर्शन का मतलब आप सभी को पता होगा, जो एक कह सकते हैं पी अपॉन क्यू के फॉर्म में जो वैल्यूज होगी उसमें से कुछ पार्ट हम लेंगे, वो पार्ट उसके बराबर हो सकता है, वो इसमें ये बताया गया है। बाकी और अच्छे समझने के लिए आइए समझते हैं इसके एक एग्जाम्पल को। एग्जाम्पल है A and B are sharing profit and losses in the ratio of five is to three. They admitted C and decide that the profit sharing ratio between C यहां पे एडमिट होता है और डिसाइड कर रहा है profit sharing ratio between B and C shall be same. कह रहा है जो बी और सी का रेशियो सेम होने वाला है as existing between A and B, जो रेशियो ए और बी का है, एग्जिस्टिंग मतलब पुराने पार्टनर्स का, पुराने पार्टनर्स का रेशियो कितना है यहाँ पे five is to three. Calculate NPSR and SR.
ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं इसके सॉल्यूशंस। मतलब यहाँ पर आपको ये पता लग गया होगा जो रेशियो बी का है वो रेशियो कह रहा है बी और सी, जो रेशियो ए बी का वही रेशियो सेम बी और सी का होने वाला है। तो ऐसे कैसे होगा, आइए देखते हैं इसके सॉल्यूशन में। सबसे पहले हमने लिखा है the ratio between B and C is five to three, जो यहाँ पे आपका गिवन है five to three. It means the ratio between B and C should also be same, कि उसने बोला गया है, उसने कहा है क्वेश्चन में जो उसका रेशियो भी सेम होना चाहिए जितना रेशियो ए और बी का है, ठीक है। तो इस केस के अकॉर्डिंग ए का शेयर है five by eight, five to three जो था, बी का शेयर है थ्री बाई एट जो फाइव टू थ्री है। ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब यहां समझते हैं, ये लाइन आपको बहुत ध्यान समझनी है, जो यहां पर ए का शेयर कितने परसेंट बी के बराबर है, क्लियर पॉइंट। ए का शेयर कितने परसेंट बी के बराबर है। अब देखते हैं B share of three upon eight is sixty percent of A share. अब आप कहेंगे ऐसे कैसे हो सकता है, ये सिक्सटी परसेंट ही होगा। तो यहां पर हम समझ लेते हैं तो सिक्सटी परसेंट होगा या नहीं होगा। तो यहां पर आपको निकालना किसके बिहाफ पे, बी के बिहाफ पे, क्लियर पॉइंट। तो बी का शेयर कितना है थ्री और टोटल ए का शेयर कितना है फाइव, और परसेंटेज निकालना है तो इंटू से हंड्रेड कर दीजिए, तो फाइव ट्वेंटी ट्वेंटी इंटू थ्री तो सिक्सटी। तो आपने देखा यहाँ पे सिक्सटी परसेंट कैसे है, ये भी मैंने यहाँ पे कैलकुलेट करके आपको बता दिया है। अब आगे बढ़ते हैं, अब जो बी का होगा वो सी का होगा। So C share should also be sixty percent of B share, point clear है। तो बी का है थ्री, तो C share of sixty percent of three, तो सिक्सटी परसेंट का थ्री निकाल, मतलब थ्री का सिक्सटी परसेंट निकाल देंगे आप तो वन पॉइंट एट आ जाएगा। ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब डायरेक्टली हम निकाल सकते हैं NPSR of A B and C. A का फाइव जो वही रहेगा, बी का थ्री और one by eight, one point eight आ गया सी का। अब इसको कॉमन करने के लिए कोई डेसिमल में तो शेयर होगा नहीं, तो इसको एक कॉमन वैल्यू करने के लिए हमने सभी को फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया। आप किसी परफेक्ट वैल्यू से इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और five into one point eight nine, तो ये आ गया आपका एनपीएसआर। यहां तक पॉइंट समझ में आ चुका होगा आपको। अब हमें निकालना है इस क्वेश्चन में Sacrificing Ratio. तो Sacrificing Ratio का फॉर्मूला लगा देते हैं। A sacrifice share old five by eight, new twenty five by forty nine, LCM three ninety two और सॉल्व होके आ गया forty five is to three ninety two. B sacrifice old three by eight, new fifteen by forty nine, solve कर लिया, आ गया twenty seven by three ninety two. फिर कॉमन कर लिया sacrificing ratio of A and B forty five is to three ninety two, twenty seven is to three ninety two, common आ गया आपका फाइव इज टू थ्री, ये आपका आंसर आ गया। तो आप, आप ये कह सकते हैं थोड़ा सा अलग था बट थोड़ा सा यहाँ पे आपको ये कह सकते हैं लॉजिकल भी था जो ये वाला पॉइंट था, ठीक है। वैसे अब बाकी आप अच्छे से समझ चुके होंगे, ऐसे ही आप किसी भी क्वेश्चंस को यदि ये वाला, अ, कंडीशन होता है तो आप सॉल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं ये पूरा का पूरा topic determination of new profit sharing ratio आप लोगों को समझ में जरूर आएगा। और ये समझ में और अच्छे से तब आ जाएगा जब आप सारा ही केस देख लेंगे, और इसका बेनिफिट भी आपको बहुत ज्यादा मिलेगा क्योंकि आप ts grewal के क्वेश्चंस कर पाएंगे, संदीप गर्ग के क्वेश्चन कर पाएंगे और साथ ही साथ डी के गोयल के जो बुक्स के जो मैं नाम ले रहा हूं सभी राइटर के बुक्स के क्वेश्चन आप अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे एनपीएसआर। तो जब फिर मिलेंगे हम, जो इसका न्यू टॉपिक आ रहा है वो होगा आपका ट्रीटमेंट ऑफ goodwill. तो सबसे पहले आप एनपीएसआर जरूर सीख लीजिएगा अच्छे से, फिर हम सीखेंगे ट्रीटमेंट ऑफ goodwill. और आपको यदि ये वीडियो, ये आपको टॉपिक अच्छे समझ में आ रहा है तो लाइक करना ना भूले और शेयर करना ना भूले और सब्सक्राइब तो कर ही लें सबसे पहले, ताकि सबसे पहले आपके पास ये इंफॉर्मेशन पहुंचते रहेंगे। तो उम्मीद करता हूं फिर मिलते हैं हम नए वीडियो में, तब तक आप इस चैनल बने रहिए। Thank you.